नमस्कार दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट और संजीदा टॉपिक है एंड यूथ को लिबरेट करेगा, आप लोग को फ़ायदा करेगा and youth can be people in their thirty five forty तक भी यूथ ही बोलते हैं। आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्लीज़ ध्यान से देखना और सुनना। A biggest reason for unhappiness in the life of youth, दुख का सबसे बड़ा कारण वो डिस्कस करने वाला हूँ। और ये वीडियो क्यों बनाने पड़ा, because Diwali से इसका ट्रिगर हुआ है। हाल ही में अब दिवाली थी, इकतीस तारीख की दिवाली थी। I was extremely busy, I was flooded with lot of consultations and this, and I was busy, very busy doing that. And अब मुझे लगा कि यार ये वीडियो बना के बताना बहुत ज़रूरी है। एंड वो पैटर्न्स पहले भी दिखते हैं, मैंने एड्रेस करने की कोशिश करी, बट इतना खुल्लम खुल्ला मुंह पर आकर नहीं बोला मैंने, इतना बड़ा नहीं बोला कि भाई ये रीज़न है। बहुत लोगों को लगता है इंडिया में ना population is a issue, population है अदरवाइज तो इंडिया पता नहीं क्या सुखी कंट्री हो जाता, या हमारा दुख का कारण पॉपुलेशन है, या भाई साहब पोल्यूशन है। अभी आपको अभी आपको अभी तक जिसने नहीं सुना वीडियो, मैं तो बताऊंगा अभी एक मिनट बाद, तो गेस कर लो, पॉल्यूशन है, करप्शन है, because these are all irritants ना, ट्रैफिक जैम्स, ठीक है, अनहैप्पीनेस हो रही है, बॉसेस, नौकरी, नो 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 भाई साहब बहुत गजब वीडियो होने वाला है। थोड़ा सा मैं एक दो मिनट भूमिका ले लूंगा, कोई थ्रिलर पिक्चर हो तो पहले सीन में ही नहीं बता देता कि वो गुप्त पिक्चर देखने जाओ, किसी का, मैं हमारे जैसे का कोई दोस्त बोलते काजोल इज द किलर, मतलब वहीं ख़त्म पिक्चर, ठीक है। गुप्त करके एक पिक्चर थी 1998 में, काजोल इज द किलर, देख लो अब जाके पिक्चर, बॉबी देओल नहीं, काजोल इज द किलर. तो अभी आप गेस करो सारे के सारे कि कौन है, क्या है वो अनहैप्पीनेस का कारण। मैं चार पांच चीज़ें तो मैंने भी बता दी आपको, नौकरी पे कलेश, पैसे का भाव, नहीं, अंडरस्टैंड करो। एंड मेरे को दिवाली पे हिट हुआ है एंड आप सबको लिबरेट करेगा, and I will tell this, and समाज को ये बताना है एंड ये समझाना है और सबको शेयर करना है। And do you agree with this, तो वो भी लिखना है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर पार्टिसिपेट करना। The biggest reason for unhappiness of youngsters और youth of India is their own parents. Parents, Indian parents जो 1950s 1960s की पैदाइश हैं, वो खुश ही नहीं रह सकते, खुशी नहीं है अपनी लाइफ से, और सारा का सारा उनने अपने बच्चों पे डाल दिया है। बैंगलोर से बच्चा जहाज पकड़ के दिल्ली की, फिर हल्द्वानी पे धक्के खा के पहुंचा, एंड पेरेंट फिर भी खुश नहीं हुए। बॉस से लड़ झगड़ के छुट्टी में एक, मैं अब मुंह से, ये कोई काल्पनिक नहीं है, ऐसे मेरे को बहुत आए, बहुतों की मैंने करी, बहुतों की मैं नहीं कर पाया क्योंकि टाइम का लिमिट होता है, पर कॉमन पैटर्न, दिवाली के बाद जी इन लॉज के गए, बहू से खुश नहीं, दामाद से खुश नहीं, बेटी से खुश नहीं, बेटी नाराजगी, गिफ्ट ठीक नहीं, लोगों ने इतना तक रो, because I am an astrologer also, ठीक है, एंड बहुत लोग मेरे से वो कनेक्टेड हैं। अच्छा गुरुजी, ये लक्ष्मी की मैंने ऐसे करके वो दी थी, लक्ष्मी जी की, वो बोला ये तो अपशगुन है, ऐसे देना नहीं चाहिए, गिफ्ट नहीं देना चाहिए। अरे टंटे, इंडियन जो मदर्स है ना, कोई नॉलेज नहीं है उसे धर्म, उनको धर्म की, ना एस्ट्रोलॉजी की, ना ज्ञान की। उन्हें ये सब चीज़ें पूछ पकड़ के अपनी नेक्स्ट जनरेशन की लाइफ में सुहा करना है, चाहे बेटा हो, बेटी हो, बहू हो, दामाद हो, उनको। और उनको they will come across as की ना वो चैंपियन है। मैं तो सी, हम तो प्रोफेशनल्स हैं, हम तो दो मिनट में किसी भी माता जी बहन जी का ब्लफ कॉल कर देते हैं। अच्छा भाई साहब, हमें तो प-, आप लिटिल नॉलेज के साथ मैडम्स आपने रायता फैला रखा है। मैं addressing all the mothers and mother in laws अपने परिवार में, आपको कोई नॉलेज नहीं, मैं आपका टेस्ट ले लेता हूँ, आपके सौ में से पंद्रह नंबर नहीं आने वाले उस टेस्ट में, ठीक है, कि क्या करना चाहिए जो आपके एक कहते ही अपशगुन। इसीलिए इन्हीं लोगों ने ये धर्म और ये रिचुअल्स और इन चीज़ों को इतना बर्बाद कर दिया है कि अगली जनरेशन का तो उठ, ये, ये इनकी वजह से धर्म खतरे में है। जो ये पॉलिटिक्स में बोलते हैं ना ये दूसरे वाले कि धर्म खतरे में है, ये इनने, इनकी वजह से धर्म खतरे में। आज मैं बड़ा खुल के वीडियो बना रहा हूँ, अंदर से मेरी निकल रही है समाज के लिए जो मेरी अंदर से अफेक्शन है। अपना तो धंधा बढ़िया चल रहा है, दुख फैले दुनिया में, हमारे पास ही आएंगे। डॉक्टर साहब को क्या फर्क पड़ता है कि सबके पेट खराब हो जाएं, सबको दवाई लिख के पर्ची काट लेंगे, रोज गंदा खाना खाओ, रोज पेट खराब करो, आ जाओ और ले लो, सुए लगा लो, ये लगा लो, हम तो कंसल्टेंट्स हैं, हमें क्या है। लेकिन फिर भी समाज के प्रति भी रहता है। I consider myself as a social, not only a social observer but a social reformer also. Vidyasagar ji थे, सर राम मोहन रॉय थे, कोड़े सबको पढ़े उस टाइम पे। और उस टाइम पे फिर भी मैं कहूँगा उनका इजी था क्योंकि वो पढ़े लिखे थे, समाज में लोग पढ़े लिखे थे। आज जो मैं बोल रहा हूँ मेरे से भी पढ़े लिखे लोग हैं आप, हो सकता है ज्ञानी ना हो लेकिन पढ़े लिखे तो हैं ही डेफिनेटली। एंड कहेंगे तू कौन होता है, इट्स नॉट ईजी बिकॉज बहुत शाणे घूम रहे हैं। तो parents are causing unhappiness and I will prove it to you and I will tell you what is happening. See, parents are suppose to be like chargers, mobile chargers. Battery down हुई, उनसे चार्ज ले लिया आपने। बैटरी डाउन करने वाला कौन है? आपका बॉस, नौकरी, ट्रैफिक, पोल्यूशन, पैसा, रिलेशनशिप्स, टारगेट्स, गोल्स, वो तो चूस ही रहे हैं ना, वो तो मार ही रहे हैं। पर आप आके अपनी कहीं पेरेंट्स ठहराव दे दें कि ऐसे माँ के पल्लू में, पिताजी के उसमें ऐसे करके कोई बैठ जाए, कोई आशीर्वाद दे दे, कोई शीतलता। जस्ट इमेजिन यार, दिवाली को इतना बड़ा हमने बना दिया है कि हम वो त्यौहार साथ होना चाहिए। एंड क्या मेमोरीज लेके जा रहे हो अक्रॉस द कंट्री, फ्लाइट में खर्च, टिकटों के रेट पता है आपको क्या हो जाते हैं दिवाली पे, ट्रेन में कैसे जाते हैं लोग। The very fact somebody came to you from the other part of the country to meet you, and इतना इतना मैडम, इतने सर जी जो है बैठे हैं parents, this is how you fail. अब सारे ऐसे, सारे ऐसे नहीं होते, आई एग्री, 95% हैं ऐसे, नंबर भी बता रहा हूँ।
अगर आपके पांच में हैं तो भैया आप वो हो, अदरवाइज ये उस टाइम पे जो ग्रह स्थितियां थी शायद ऐसी थी कि इनको ऐसे ही बनना था। रीज़न भी बता रहा हूँ, ध्यान से समझो, थोड़ा सा लंबा वीडियो भी हो जाएगा तो आपको लिबरेट करेगा। 1947 के बाद जो जनरेशन पैदा हुई, उनके पेरेंट्स वर गुलाम देश के, बिकॉज अगर आप कोई 48 में पैदा हुआ है, 52 में, 55, 60, 65 में भी, उसका पिताजी तो पहले पैदा हो रखा है ना 47 से, 18 साल में तो शायद नहीं बना होगा कोई पिताजी, ठीक है, मोस्ट लाइकली। तो वो लोग तो गरीब थे क्योंकि देश ही गरीब था और पढ़े लिखे भी नहीं थे। तो ये जनरेशन पढ़ी लिखी होगी और रिलेटिवली मेहनत करके काफ़ी अच्छा किया, पर they did lot of bossy पना ऑन देयर पेरेंट्स, एंड उनके पेरेंट्स ने अच्छे स्माइल करके सहन भी किया, बिकॉज डिफ़ॉल्ट सेटिंग में उनसे ज़्यादा पढ़े लिखे थे, उनसे ज़्यादा पैसे कमा रहे थे, बिकॉज देश ही तरक्की कर रहा था। Because these nineteen fifties nineteen sixties born, they were working in nineteen eighties nineties when they started working and earning money, तो they were better off than their, we all know this is how India progress, liberalisation nine ninety one के पहले, उससे पहले तो वैसे ही सारा ही देश गरीब था। तो पर अब जो बच्चे हैं बाद में पैदा हुए जो, they are not very financially well off than than their parents. शायद पढ़े लिखे ज़्यादा हों, शायद दो रुपये तनख्वाह भी ज़्यादा आती हो, बट इनके पेरेंट्स ऐसे इंप्रेस नहीं हो जाते इतनी जल्दी। हमें मत सिखाना, हमने एटीट्यूड, अपने एटीट्यूड में रहते हैं। ये सारे के सारे मोहब्बतें का ना अमिताभ बच्चन बने बैठे हैं और हैं वो, और एक्टिंग करते हैं बागबान के अमिताभ बच्चन की तरह कि हमारे साथ बड़ा अन्याय हो रहा है, हम तो एक्सप्लॉइट हो गए, हम तो लुट गए, हमने तो पेरेंट्स का इतना किया। अरे पेरेंट्स का इतना किया क्योंकि आपको करने की क्षमता थी और देश गरीब था, आपके पास चार पैसे थे तो आपने कर दिया। अब आपके बच्चे क्या करें, आपका, आपके पास पैसे, हमें पैसे का मत तुम दिखाया करो, हमें पैसा नहीं चाहिए। तो फिर क्या चाहिए? आ, हमें बस थोड़ी इज्जत चाहिए एंड आ, समय चाहिए बस थोड़ा सा। तो समय देने आया तो था बेचारा बेंगलोर से <laughs> हल्द्वानी, क्या हुआ फिर, क्या हुआ मैडम, वो सुन रहे हैं तो आया तो था लड़का, आप समय देने आया था, साथ में गिफ्ट भी लाया था, क्यों खटपट करी आपने, क्यों नाराज़गी? ये सब चीज़ों का टॉक्सिसिटी इनकी मैरिड लाइफ की है जो अगले जनरेशन पे उड़ेल रहे हैं और अब एक और रखे हैं, पूरे जीवन में एक नहीं थे ये। They were struggling. This generation, to give due to them, see I don't paint anybody black और something, they went through their struggles like every generation before them has gone and after them has gone and even after that जो अभी पैदा नहीं हुई they will also go. Human race में कोई ऐसा नहीं है जिसने स्ट्रगल नहीं करा है। जो जो वर्ल्ड वॉर के टाइम पैदा हुए, जिसने वर्ल्ड वॉर वन भी देखी, टू भी देखी, सब देखे, वो वो क्या कहेगा बेचारा। जिसने फेमाइन भी देखे, सब कुछ देखा, वो तो कहेगा हम तो बहुत ही गंदे टाइम में आ गए, अमेरिका में ग्रेट डिप्रेशन हो रहा है जी, वहाँ फिर वर्ल्ड वॉर वन भी देखी, टू भी देखी, वो मर गए, बुढ़े हो गए, वो भी जिए। तो ऐसा इतना कुछ ग्रेट शेक्स भी नहीं है, पर ठीक है। बट द फैक्ट ये है कि there is lot of toxicity which is come in the relationships.
which need to be addressed and called out. Am I right? Do you agree with me? This is happening and we have to resolve, because Indian parents, especially middle class parents, are causing so much of damage, mental damage. क्योंकि इनकी लाइफ में क्या था, अच्छा खाना खिला दिया, मेंटल का तो इनको कोई था ही नहीं। इंडिया में तो खाना अच्छा खिला दो भाई, देसी घी खा ले भाई, चूरमा खा ले भाई, गूंद खा ले, हरियाणा की बात कर रहा हूँ, कहीं फ्रूट खा ले, कोई साउथ इंडिया में बोलता होगा इडली खा ले, कुछ भी खा ले, जो भी हेल्दी चीज़ बोली जाती है। Nobody talked about mental food, mental health. वो अब अब बातें हो रही हैं क्योंकि we have cross that रोटी कपड़ा मकान वाला state as status as a country, and we need to discuss such things and these things. See, आपको बाहर वाले तो चूस ही लेंगे। Can you change the traffic, can you change the infrastructure overnight, can you change how your boss is going to treat? Only thing a person can wish for is own parents, जिसने पैदा किया है, कि भाई तुम तो हमारे सुन लो, हमें ठहराव दे दो, शीतलता दे दो, तुमसे तो बैटरी रिचार्ज कर लें ताकि दुनिया हमें लूट ले। दुनिया बाहर लूट रही है, पेरेंट्स लूट रहे हैं, इसलिए बच्चों का बहुत बुरा हाल हो रहा है टू सच एन एक्सटेंट, जो हम चीज़ें सुनते भी हैं, आपको पता है। इन चीज़ों को थ्रेड बेयर मैं खोल के एक्सप्लेन करूंगा अपने रिलेशनशिप कोर्स में, जो मेरा आइकॉनिक रहेगा, सैटरडे को स्टार्ट हो रहा है सात P M now P M. I want most of you who are dealing with such things and issues to join that course, because I don't want, because my consultation fees is more than the course fees, and the course will be for 14-15 hours duration over uh, Saturdays, 7-8 Saturdays, and recordings will also be given so that you can, you know, अपना आपको समझ में आ जाएगा लाइफ मेरी क्या हुआ, क्यों हुआ, because lot of people have not sorted out their traumas, childhood traumas only, and they don't even know that it is a trauma. ये सब बातें करो आजकल के पेरेंट्स के साथ ना, आजकल के पेरेंट्स को बोलो कुछ इस तरह करके, आजकल के पेरेंट्स मतलब जो यंगस्टर्स हैं वो इन वाले पेरेंट्स से बात करें कि ट्रॉमा क्या होता है, ट्रॉमा, नार्सिज्म, ये नार्सिज्म क्या है, पैसिव एग्रेसिव वो क्या होता है, ये क्या तुम अल्लम बल्लम करते रहते हो, अच्छा खाओ अच्छा पियो सो जाओ। अरे भैया तुमने ऐसी लाइफ जी ली, अच्छा खाया अच्छा पिया अच्छा सेक्स किया, अब कुछ नहीं हो रहा किसी से, ना शादी हो रही, ना सेक्स हो रहा, ना बच्चे हो रहे, कुछ भी नहीं हो रहा, and you are responsible because. फिर पूरा कोर्स नहीं स्टार्ट करना मुझे यहाँ पे, but I hope you understand. ये मेरे अंदर बहुत भावुकता थी बिकॉज मैंने बहुत एक्सपीरियंस करी, दिवाली के बाद बहुत आए हर, अब आप अब देखना, अब शादियाँ होंगी, शादियों का सीज़न स्टार्ट होगा अभी इंडिया में ना, आप देखना भी शादियों में भी नाराज़गियाँ, ये ये ख़त्म नहीं होता। Any celebration in Indian settings is cause for misery. That's why we are one of the unhappiest country in this world. क्योंकि इस अगर आप ये देखें ना, अनहैप्पी इंडियन इंडेक्स में, इंडेक्स पे ना नंबर नीचे आता है, बड़ा गुस्सा चढ़ता है। आप बताओ नॉर्वे जैसा, डेनमार्क जैसा देश, वहाँ आधे टाइम सूरज निकलता है, इतनी सर्दी, पता नहीं कुछ वहाँ पता नहीं, वो हैप्पीएस्ट।
और हम यहाँ, क्योंकि हम कलेशी हैं, पाकिस्तान भी हमसे ऊपर है, हमें शर्म आनी चाहिए इस बात पे। एंड ये जो मैं, मेरा मानना ये है कि जो हमारा इंडेक्स पे जो नंबर है ना, वो एक्चुअली बस थोड़ा किसी ने ऊपर कर रखा है, थोड़ा हमारा और नीचे हो जाना चाहिए, क्योंकि जो एक्चुअल में दुख है और होना नहीं चाहिए। यहाँ चारों पांचों मौसम अल्टीमेट होते हैं, यहाँ ना बहुत सर्दी होती ना गर्मी होती, बारिश सारी ऋतुएं हैं, पहाड़ हैं, जंगल हैं, झरने हैं। We are a blessed country as far as geography and everything. God has been very kind on us. ये हमने अपने रहते फैला रखे हैं। कोई चीज़ हमसे एक शादी जैसा फंक्शन एंजॉय नहीं किया जा सकता। मैं आज पूछना चाहता हूँ before I stop this video, शादियाँ होंगी, आपने भी अटेंड करी हैं, शादी में कौन एंजॉय करता है? लड़की वाले, लड़के वाले, दूल्हा दुल्हन, उसके दो दोस्त, कौन? सब आधे से ज़्यादा जो रिलेटिव्स होते हैं क्लोज, एग शेल्स पे चल रहे होते हैं, कहीं कोई नाराज़ ना हो जाए, कहीं कोई बतंगड़ ना बन जाए, कहीं कोई इशू ना बन जाए। सेंसिटिविटीज़ तो ऐसी हो रखी हैं कि पता नहीं क्या है। कोई दूर का रिश्तेदारों का वैसे ही नहीं आते आजकल, ठीक है। तो शादियां अब आ रही हैं, शादियों का सीज़न आ रहा है, it is better that you learn these things. ये पैंडमिक लेवल पे बीमारी फैल चुकी है, we require lot of people to help people sort this out. ये जो मेरी ज़बान निकल रही है ना, कटु लगता है, करेले का जूस सा निकलता है, ठीक है, नीम के लड्डू से जाते हैं कि मुंह में नीम का लड्डू डाल दिया हो, पर भाई ये खून साफ कर देंगे। Do you guys agree with me first of all? और ऐसा तो नहीं लगता कि मैं कोई आगे रैंट कर देता हूँ? कई लोगों को ना कई पर्सनल हो जाते हैं कि तू तेरे पेरेंट्स या तेरा, भाई मैं तो गुरुजी आदमी हूँ, तो घर में भी गुरुजी हूँ मैं तो, ठीक है, पर मैं बाकी समाज का बताना चाह रहा हूँ आप लोग को कि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, because you people have not figured out कि एक्चुअल इश्यूज क्या हैं। People are extremely selfish these days, specially the elders. जितना बड़े इंसान मैं देखता हूँ आज के दिन साठ पैंसठ सत्तर, उतना ही सेल्फिश। पिचहत्तर साल का सत्तर साल से भी ज़्यादा सेल्फिश, अस्सी साल वाला और सेल्फिश। ऐसा लगता है कि यार यहाँ मोक्ष कैसे मिलेगा आपको, <laughs> अस्सी ये हरकतें हैं आपकी। एंड इनको कोई कॉल आउट नहीं कर सकता। कॉल आउट क्यों नहीं कर सकता? कॉल आउट करने के लिए somebody has to come from a domain like me, somebody who says कि मैं तो गुरुजी हूँ, मैं तो बोलूंगा भाई, पर बच्चा लौट तो नहीं बोल सकता ना, हो तूने कैसे बोल दिया, तुम्हें संस्कार खराब हैं तुम्हारे, ऐसे कैसे बोल सकते हो। ये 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 ब्लफ कॉल आउट किया जाएगा, ठीक है। जस्ट बूढ़े होने से कोई वाइज नहीं हो जाता, बाल सफ़ेद होने से कोई ज्ञानी नहीं हो जाता। बातों में दिखना चाहिए, इम्पैक्ट में दिखना चाहिए, ठीक है। अगर इम्पैक्ट अच्छा नहीं है तो इंटेंशन भी गई चूल्हे में, ठीक है। बहुत लोग भाग जाते हैं इससे, my intention was not wrong. No, मुझे नहीं पता तेरी इंटेंशन का क्या है, तेरा इम्पैक्ट ये है और impact is what is felt. If it is not okay, you stop doing this idiotic whatever you are doing. चूल्हे में गई तेरी इंटेंशन। बट पीपल ऐसे कौन सिखाएगा?
खर्चा पानी, आओ सीखो फ्री में। फ्री में तो अखबार का वो आता है ना ऐड, वो भी डस्टबिन में जाता है। स्ट्रक्चर्ड वे में one on one questions recording समझना, उससे तो क्या कोई चेंज नहीं होगा बाहर। यहाँ जो अंदर इन दो कानों के बीच में चलता है ना जंग, वही शांत करनी है। वो शांत होगी तो लाइफ बहुत अच्छी है बस। तो वो समझने के लिए जाना पड़ेगा। तो पीड़ा में हैं आप लोग तो आके इन चीज़ों को सीखें, क्योंकि मैं थक चुका हूँ कंसल्टेशन से। मैं consultation fees is much more than my course fees. Consultation I do only for forty forty five minutes. तो भाई उससे अच्छा पंद्रह घंटे का आनंद लो ना, और सारी चीज़ सीख कर खुद लोगों को फिर आगे हेल्प करो। That is my message. If you are interested, WhatsApp RC relationship course to the number given and, uh, register for that. And thank you very much.